दोस्तों, सलमान खान अगर ये गलती नहीं करते तो बड़े बड़े देशों में ये छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। सेनोरिटा ये डायलॉग सलमान खान की मूवी का होता। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका हमारे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, आज हम किसी मूवी का रिव्यू या फिर कोई बॉलीवुड न्यूज़ में दोस्तों आपको नहीं दूंगा, बल्कि यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सलमान खान ने आखिर कितनी बड़ी बड़ी गाइस मूवी को रिजेक्ट किया है जो बाद में जाके ब्लॉकबस्टर, ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर और इवन दोस्तों इंडस्ट्रियल हिट हुई है। इंटरेस्टिंग वीडियो है, इसलिए वीडियो में पूरा बने रहें। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि शाहरुख खान के करियर की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर थी डीडीएलजे, जो कि उस साल की भी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी थी। उसके टक्कर में गाइस कोई नहीं था। और आपको पता है कि मराठा मंदिर में वो मूवी कितने सालों तक दोस्तों लगी रही। लेकिन गाइस क्या आपको पता है कि वो जो मूवी है शाहरुख खान से पहले और भी स्टार को ऑफर हुई थी। पहले सैफ अली खान को ऑफर किया गया, सैफ अली खान ने दोस्तों आ, मना कर दिया। फिर उसके बाद सलमान खान को मूवी ऑफर हुई डीडीएलजे, हकीकत में गाइस, और फिर सलमान खान ने भी मना किया। उसके बाद शाहरुख खान के झोली में गाइस ये मूवी गई और नतीजा आप लोगों के सामने है कि मूवी कितनी बड़ी हिट हुई। देखो भाई, ये जो आर्टिकल है जहाँ से मैं गाइस ये देख रहा हूँ, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, नहीं तो काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि भाई साहब तू ये जानकारी कहाँ से लाया, तो आप लोग देख देख सकते हो। बाकी गाइस इसके इसके अलावा एक और मूवी भी शाहरुख खान की है, दूसरी मूवी भी शाहरुख खान की है, वो भी उनके करियर की सबसे बेस्ट मूवी है और उसमें उनकी एक्टिंग लिटरली ज़बरदस्त थी। हालांकि यहाँ पे तो गाइज मैं कहना चाहता हूँ कि सही हुआ सलमान खान ने नहीं किया, क्योंकि शाहरुख खान ने जो किया वो लाजवाब था, यानी कि चक दे इंडिया। जहाँ इस चक दे इंडिया जो मूवी थी, मे बी मेरे ख्याल से 2007 में दोस्तों उस मूवी को रिलीज़ किया गया था और उस मूवी ने लिटरली गाइज मतलब कह सकते हैं कि बॉक्स ऑफिस में भी और लोगों के दिलों में भी राज किया। और उस मूवी के लिए दोस्तों यहाँ पे सलमान खान को पहले आदित्य चोपड़ा ने दोस्तों ऑफ़र किया। देखो एक बार फिर से दोस्तों आदित्य चोपड़ा को इन्होंने ना ना किया, यानी कि सलमान खान ने। फिर शाहरुख खान को उन्होंने दोस्तों इस मूवी का स्टोरी सुनाई और शाहरुख खान को बहुत पसंद आया और कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो मूवी है ब्लॉकबस्टर साबित हुआ। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग अगली मूवी की बात करें तो ये भी शाहरुख खान की ही मूवी है, यानी कि बाजीगर। तो गाइज बाजीगर जो मूवी है आपको पता है कि कितनी ज़बरदस्त मूवी है। उसके जो डायलॉग है आज भी लोगों के कानों में गूंजते हैं, यानी कि भाई साहब हार के जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। तो गाइज यहाँ पे आ, इस रिपोर्ट्स के अनुसार अब्बास मस्तान की पहली पसंद शाहरुख खान नहीं बल्कि सलमान खान थे। जी हाँ गाइस, रिपोर्ट्स का कहना है कि अब्बास मस्तान ने इसकी स्टोरी सलमान खान को सुनाई थी। बस गाइस सलमान खान ने आ, इस मूवी को इस वजह से गाइज मतलब रिफ्यूज़ कर दिया कि मूवी काफ़ी कंफ्यूज वाली मूवी है और ये मूवी नहीं लगता कि चलेगी, इस तरीके से गाइज उन्होंने ये कहा। और वो अपने उस करियर के दौर में कह सकते हैं कि भाई नेगेटिव रोल का नेगेटिव रोल भी नहीं करना चाहते थे, तो गाइज उन्होंने इसको मना किया और सीधे तौर पे दोस्तों वो पहुंचे शाहरुख खान के पास और उन्होंने दोस्तों इस मूवी को हाँ कर दिया। बाकी इसके अलावा दोस्तों एक और शाहरुख खान की मूवी जिसको सलमान खान ने दोस्तों सीधे तौर पे ना किया वो था कल हो ना हो। जी हाँ गाइस, कल हो ना हो एक वन ऑफ दी कह सकते हैं कि मोस्ट सक्सेसफुल मूवी थी शाहरुख खान के करियर की और बहुत इमोशनल मूवी थी, बहुत अच्छी स्टोरी थी उसकी। उस मूवी की कहानी भी भाई साहब पहले सलमान खान को ही दोस्तों सुनाई गई थी, लेकिन फिर सलमान खान ने दोस्तों उसको भी मना किया। वहीं इसके अलावा दोस्तों एक आमिर खान की मूवी को भी सलमान खान ने दोस्तों रिजेक्ट किया। अगर सलमान खान दोस्तों इस मूवी को कर लेते तो मुझे लगता है कि उनका जो करियर डाउन था, जैसे कि आपको पता होगा 2007 में उनकी पांच मूवी आई थी, पांच मूवी और पांचों के पांचों फ्लॉप डिजास्टर, जिसमें से मैं और मिसेस खन्ना, लंदन ड्रीम्स और भी गाइस बहुत सी मूवी थी, मैं नाम भूल रहा हूँ। लेकिन गाइस 2008 में गजनी आई थी, जिसने भाई साहब कह सकते हैं कि मास एंटरटेनिंग दौर शुरू किया। तो आमिर खान से पहले वो जो मूवी है सलमान खान को दोस्तों ऑफ़र की गई थी, अल्लू अरविंद ने उनको ऑफ़र करी थी, लेकिन गाइस सलमान खान ने रिजेक्ट कर दिया क्योंकि सलमान खान का फिजिक काफ़ी अच्छा था, शुरुआत से ही उनकी बॉडी काफ़ी अच्छी है, तो आमिर खान को दिया गया। आमिर खान आपको पता है कि एक चॉकलेट स्टार थे, लेकिन गाइस उन्होंने मेहनत करी और बॉडी बनाया और आपके सामने रिजल्ट है, उसी मूवी ने 100 करोड़ रुपए की शुरुआत की। बाकी इसके अलावा दोस्तों इंशा अल्लाह, इंशा अल्लाह को सलमान खान ने दोस्तों मना किया। संजय लीला भंसाली भाई साहब one of the best actor in our country guys, मतलब बॉलीवुड के ऐसे डायरेक्टर जिनका सक्सेस रेशो बहुत ज़्यादा है। तो गाइस इंशा अल्लाह को रिजेक्ट किया। हालांकि वो जो स्टोरी है वो भाई साहब जो आ, संजय लीला भंसाली है वो उन्हीं के साथ बनाना चाहते हैं, इसीलिए गाइस उन्होंने और किसी को ऑफर ही नहीं किया, तो वो डब्बा बंद है। क्या कहना है दोस्तों आपका इसमें, बताओ कमेंट में बताओ। इतनी बड़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी सलमान खान ने नो कहा, आ, अगर गाइज वो मूवी सलमान खान करते तो कैसा रिजल्ट होता <laughs> बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।